नमस्कार दोस्तों, आप सभी का YODDHA ACADEMY पर और YODDHA APP पर और हमारे YouTube channel Defence Study Zone पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारा पहला लेक्चर वीडियो है जिसके अंदर हम NDA मैथमेटिक्स के सिलेबस के बारे में डिटेल से बात करने वाले हैं। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर अपना पूरा एनालिसिस कर लिया है, सिलेबस को मैंने अच्छे से नोट आउट कर लिया है, समझ लिया है, जान लिया है। बाकी अब मैं आप सभी को समझाना शुरू करने वाला हूँ, तो आप सभी हो जाइए तैयार। अगर आप भी करना चाहते हैं NDA को ज्वाइन, NDA की एग्जाम को फोड़ना चाहते हैं तो आपके अंदर जोश, जुनून, जज्बा होना चाहिए, लेकिन साथ ही आपके अंदर मेहनत करने का जज्बा, मेहनत करने की आपके अंदर ताकत होनी चाहिए। जब तक आप ठानेंगे नहीं कि आपको मेहनत करनी है तब तक आप कर नहीं सकते। आप ठान लीजिए, वैसे भी नई साल आ रही है, नई साल पर आप ये अपना गोल बना ली बना लीजिए, नोट कर लीजिए कि आपको मेहनत करनी है, NDA को फोड़ना है और NDA में सिलेक्शन लेना है। तो इस वीडियो में हम NDA मैथमेटिक्स के सिलेबस के बारे में डिटेल से बात करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना बातचीत ज़्यादा देर किए हुए। और सबसे पहले आप सभी को बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे ऐप Yoddha the defence learning app को डाउनलोड नहीं किया है तो अभी की अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर डाउनलोड करो या गूगल प्ले स्टोर पर जाकर सर्च कर सकते हो YODDHA APP। आपको तीन चार स्क्रॉल करने के बाद चौथा पांचवा एक फौजी का निशान वाला जो आप बगल में मेरे देख सकते हैं, इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको मैं मैथमेटिक्स पढ़ा रहा हूं एक अलग ही दमदार तरीके से, जिससे आप NDA के मैथ को बिल्कुल आसानी से और एक अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। चलिए तो अभी एक बार सिलेबस को समझ लेते हैं। NDA मैथमेटिक्स का सिलेबस मैंने ऑलरेडी यहाँ पर पूरे बोर्ड को भर दिया है, लिख दिया है, क्योंकि आप सभी का टाइम बड़ा कीमती है और इस टाइम को हम ऐसे लिखकर बर्बाद नहीं करना चाहते। तो पहले मैंने लिख लिया, अब मैं समझाऊंगा। भाई साहब, पहला जो पेपर होगा पूरा गणित का होगा, 120 सवाल होंगे और 300 नंबर का होगा, ठीक है। एक सवाल ढाई नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग होगी one sorry zero point minus minus zero point eight three three आपकी नेगेटिव मार्किंग यहां पर होने वाली है, ठीक है। एक बटा तीन की नेगेटिव मार्किंग होगी, इस बात को याद जरूर रखिएगा। अब बात करते हैं साहब सिलेबस क्या है। तो सिलेबस मैं समझाऊं उससे पहले आप सबको बता दूं कि मार्केट में बहुत सारी किताबें अवेलेबल हैं, सब किताबों में किसी में कुछ किसी में कुछ लिखा गया है। आप कहोगे साहब आपने भी कुछ नहीं छोड़ा, तो मैं बताऊंगा कि साहब कैसे क्यों नहीं छोड़ा और क्या-क्या चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी चीज़ें आप सभी को बताने वाला हूँ।
सिलेबस किताबों में कैसे लिखा हुआ है मुझे नहीं पता, मुझे, मैंने सबको एनालिसिस ऑलरेडी कर रखा है तो मैं किसी एक स्पेशल किताब का नाम नहीं लूंगा। मैंने सबको एनालिसिस करके फिर ये सारी चीज़ें तैयार की है। हमने सिलेबस को टोटल पांच कैटेगरी में डिवाइड किया है। पांच कैटेगरी कौन कौन सी है भाई साहब? पहली कैटेगरी एल्जेब्रा हमने तैयार की है, सेकंड कैटेगरी हमारी होगी ज्योमेट्री, थर्ड कैटेगरी होगी हमारी ट्रिग्नोमेट्री, फोर्थ कैटेगरी कैलकुलस और फिफ्थ कैटेगरी होगी कुछ स्पेशल चैप्टर्स। ऐसे पांच कैटेगरी में पूरे चैप्टर्स को डिवाइड कर दिया है। सबसे पहली बात, कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ने के लिए हमें पह-, पहले के कुछ चैप्टर्स को आना जरूरी है। अगर वो हमें नहीं आते तो हम अगले चैप्टर्स नहीं पढ़ सकते। जैसे कि कैलकुलस, समाकलन, अवकलन जो होता है उसे पढ़ने के लिए भाई साहब ट्रिग्नोमेट्री का आना जरूरी है। अगर ट्रिग्नोमेट्री आपको नहीं आती तो आप कैलकुलस नहीं कर सकते, रद्दी भर भी नहीं कर सकते, भूल जाना उस चीज को। लेकिन कुछ चैप्टर ऐसे भी हैं जिन्हें पढ़ने के लिए आपको कुछ भी आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता। वो चैप्टर कौन से? एल्जेब्रा है, ज्योमेट्री है और हमारे कुछ स्पेशल चैप्टर्स मैंने उस लिस्ट में रखे हैं जो आर्ट्स और कॉमर्स के जो बच्चे NDA का पेपर देने वाले हैं, जो फॉर्म भरते हैं, उन सभी के लिए स्पेशल बताने वाला हूं। तो चलिए अब शुरू करते हैं हमारे मैजिकल तरीके से, या कि एक डिफरेंट तरीका जिससे आप और हम एक साथ जुड़कर फोड़ने वाले हैं NDA को एक दमदार तरीके से। तो अब तैयार हो जाओ और मेरी तरह खुले रहो, अपने पंखों को खोल लो, क्योंकि अब हम उड़ान भरने वाले हैं। अब ये दुनिया हमारी उड़ान को देखेगी, अब हम आसमान नापने वाले हैं, तो तैयार हो जाओ। सबसे पहली बात करते हैं भाई साहब एल्जेब्रा की। सबसे पहली बात किसकी करते हैं? एल्जेब्रा। एल्जेब्रा का मतलब बीज गणित की। बीज गणित में कौन-कौन से चैप्टर हमने रखे हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं मेरे बगल में। सबसे पहले हम बेसिक फॉर्मूला को पढ़ेंगे। बेसिक फॉर्मूला, क्योंकि भाई सबसे पहले कुछ फॉर्मूला आप सभी को आने चाहिए पढ़ने के लिए, तो बेसिक फॉर्मूले हम पढ़ने वाले हैं और ये आप सभी को भी आने चाहिए। सेकेंडरी भाई साहब क्वाड्रेटिक इक्वेशन, द्विघात समीकरण चैप्टर, जिससे चार पांच सवाल हर बार NDA में पूछे जाते रहे हैं, कभी चार, कभी तीन, कभी पांच, ऐसे सवाल हर बार पूछता है। तो द्विघात समीकरण, कॉम्प्लेक्स नंबर, सम्मिश्र संख्याएं, sequence and series, AP GP HP, ठीक है, पीएनसी परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, क्रमचय तथा संचय, बाइनोमियल थ्योरम, द्विपद प्रमेय, लॉगरिथम, लघुगणक, ग्राफ ऑफ इन इक्वेशन, ये कुछ चैप्टर हमने रखे हैं। ये कुछ चैप्टर हमने रखे हैं भाई साहब एल्जेब्रा के अंदर, बीज गणित के अंदर, जिन चैप्टर्स को आपको पढ़ना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट यहां पर ले सकते हैं, आप चाहें तो इसकी फोटो क्लिक कर सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप इनको लिख सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है। ये एल्जेब्रा के कुछ चैप्टर हैं। लगभग लगभग एल्जेब्रा के अंदर से आपके यहां पर बीस से बाईस सवाल, सॉरी हम यहां पर कहें बीस से 24 सवाल आपके अलजेब्रा से पूछेगा भाई साहब। कितने? 20 से 22 या 24 के समथिंग सवाल आपके अकेले अलजेब्रा से पूछेगा। तो कितने चैप्टर हैं आप देख सकते हैं हर चैप्टर से। यहां पर अगर हम करें 4 8 12, मतलब लगभग किसी से 3 किसी से 4 ऐसे सवाल लगभग ज़्यादा कमबत्ती होते रहेंगे। अकेले अलजेब्रा से 20 से 24 सवाल के समथिंग पूछे जाएंगे। बात करते हैं ज्योमेट्री की, यानी ज्यामिति की बात करते हैं भाई साहब। सबसे आसान मेरी नज़र में सबसे आसान तो एल्जेब्रा, उसके बाद ज्योमेट्री, ऐसे आसान के हिस्सों में बांटा ताकि आपको भी मदद हो सके। तो देखो भाई साहब, ज्योमेट्री में ज्यामिति में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ज्योमेट्री जो होता है हमारा निर्देशांक ज्यामिति, इसके बाद स्ट्रेट लाइन सरल रेखा, सर्किल वृत्त, कोनिक सेक्शन जिसमें पैराबोला हाइपरबोला आते हैं, थ्री डी त्रिविमीय ज्यामिति, ये चैप्टर्स हैं। इसके अंदर भी आपके लगभग 15 से 20 सवाल स्कोर कर लेंगे आप। कितने? 15 से 20 सवाल, हर सवाल 2.5 नंबर का, टोटल 120 सवाल, जिनमें से 15 से 20 सवाल केवल ज्योमेट्री से आएंगे। ठीक। और ये पढ़ने के लिए आपको कुछ भी आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर आर्ट्स या कॉमर्स के हैं, साइंस के हैं, तो बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं, बिल्कुल गदर तरीके से। ठीक। आगे ट्रिग्नोमेट्री की बात करते हैं, त्रिकोणमिति जिसे कहते हैं। इसके अंदर बेसिक ट्रिग्नोमेट्री होता है जिसके अंदर हम कोण रेशियो के बारे में पढ़ते हैं। सेकंड, इसके अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जिसके अंदर हम मान निकालते हैं, त्रिकोणमितीय कुछ कोणों का मान, कुछ अच्छे वैल्यूज का मान हम निकालते हैं। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री होती है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री होती है, त्रिकोणमितीय समीकरण आते हैं, हाइट एंड डिस्टेंस आते हैं। और इससे भी आपके यही 20 से 24 सवाल का टारगेट होता है और इतने सवाल पूछे पूछे जाते हैं। कैलकुलस की बात कर लेते हैं। कैलकुलस से भाई साहब, कैलकुलस से क्या आएगा? Function, limit, differentiation, application of dy बटे डी एक्स और इंटीग्रेशन। मोटा मोटा है भाई साहब, लेकिन हल्के में नहीं लेना है। इससे भी आपके यहां पे 20 से 25 सवाल पूछे जाएंगे। कितने? 20 से 25 सवाल आपके पूछे जाएंगे। और लास्ट हम बात करते हैं कुछ स्पेशल चैप्टर की, जिनमें हमने रखा है सेट थ्योरी को, determinant, matrix, vector, probability, statistics, जिसमें से आपको डिटरमिनेंट और मैट्रिक्स पढ़ने के लिए कुछ आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता, समझ गए। और इसमें से वेक्टर हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, स्टैटिक्स हो गया। भाई साहब इतने सवाल आते हैं, इतने सवाल आते हैं, मजा आ जाएगा आपको करते करते। और इससे भी आपके यहां पर 20 से 25 सवाल टोटल पूछेगा। तो टोटल आप जोड़ सकते हो लगभग 20 20 20 20 भी जोड़ोगे सौ सवाल बचे हुए बीस सवाल में मैंने कहा किसी से बाईस, किसी से चौबीस, किसी से पच्चीस, किसी चैप्टर से तो ऐसे ऐसे सवाल गजब गजब के आ जाते हैं, आपको मजा आ जाएगा। और हर चैप्टर से भाई साहब सवाल उठते हैं। देखो एक चैप्टर से अगर पांच सवाल आ रहे हैं तो पांच में से दो से तीन सवाल तो ऐसे होंगे, दो सवाल आसान, दो सवाल होंगे एवरेज जिन्हें हर कोई कर सके, और एक सवाल होगा टफ। ये लेवल होता है। और NDA के पेपर को अगर आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस तीनों बच्चे दे सकते हैं ना, तो पेपर को तीनों के हिसाब से बनाया जाता है। इतने बेवकूफ़ नहीं है पेपर बनाने वाले कि आपसे पेपर फॉर्म भरवाएंगे, पेपर दिलाएंगे और आपके लिए सवाल ना डालें। इतने बेवकूफ़ तो वो भी नहीं है। हर किसी के हिसाब से एक एवरेज पेपर बनाया जाता है। तो आप चाहे किसी से भी हो, डरिए मत। सबसे पहले अपने सीने के अंदर, अपने दिल के अंदर जो डर है उसे निकाल दीजिए और तैयार हो जाओ, क्योंकि अब लड़ना है और इस जंग को जीतना है, NDA को फोड़ना है। साथ मिलकर लड़ेंगे, आखिरी कदम तक साथ चलेंगे और जीतेंगे इस जंग को। और इसी जंग में मदद करने के लिए हमने शुरुआत की है YODDHA APP की। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। बिल्कुल ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हो या ऐप पर देख रहे हो या फेसबुक पर, कहीं पर भी देख रहे हो भाई साहब, जहां से भी देख रहे हो, आपके जानकार रिश्तेदारी में, आपके पड़ोस में कोई भाई बहन कोई भी है जो NDA का फॉर्म भर रहा है और NDA को फोड़ना चाहता है, तो एक बार उसे YODDHA APP जरूर डाउनलोड करवाना। और बिल्कुल कम यार, आप खुद बताओ मेरे भाई, हमने आपका डर दूर कर दिया। जो चैप्टर पढ़ना है केवल वो खरीदो दस रुपए में केवल। यार दस रुपए के तुम रोजाना के पानी पतासी पानी पुचके खा जाते हो भाई साहब, मोमोज खा जाते हो, तो तुम क्या दस रुपए का एक चैप्टर नहीं खरीद सकते? दस रुपए का चैप्टर खरीदो, पढ़ो, खत्म करो, सब कुछ मिलेगा उसके अंदर। थ्योरी मिलेगी, प्रैक्टिस मिलेंगे, पीवाईक्यूएस मिलेंगी, आपको टेस्ट क्विजेज मिलेंगी, सब कुछ हम वहां पर दे रहे हैं। देखो शुरुआत है, कुछ कमियां हो सकती हैं, कोशिश कर रहे हैं धीरे धीरे दूर करने की। आपका सपोर्ट रहा, आपका साथ रहा तो तबाही मचा देंगे, तहलका मचा देंगे हर एक जगह। हम अपनी ओर से पूरी कोशिश कर रहे हैं, आपका सपोर्ट रहा तो हम छा जाएंगे और आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा देंगे। बस अब तैयार रहो, हो जाओ तैयार, अपने डर को कर दो दूर, अब फोड़ना है एग्जाम को। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। सो जय हिंद, जय भारत। सिलेबस को नोट नहीं किया है तो नोट कर लीजिए। सबसे पहला कदम, अपने दुश्मन के बारे में, अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स, एम के बारे में ऐसा जान लीजिए कि आप लोगों से हटकर बन जाएं। तो चलिए सिलेबस आपके सामने पेश है, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट मारना स्क्रीनशॉट मार लीजिए, जो करना है वो कर लीजिए भाई साहब। तो कर लीजिए नोट इसको, आपके सामने है पूरा सिलेबस। और मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।